एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ malai kofta की बहुत ही लाजवाब टेस्टी रेसिपी जिसे आप खाते हैं रेस्टोरेंट में। जब मैं जाती हूँ रेस्टोरेंट में तो मेरे जो बच्चे हैं सबसे पहले malai kofta ऑर्डर करते हैं। आप में से कितने लोग हैं जिनको malai kofta पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब से आपको रेस्टोरेंट जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं लेकर आई हूँ रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी malai kofta की घर पे बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी। हैरान हो जाएंगे रेसिपी देख के कि इतनी आसान होती है। मैंने जितने आसान तरीके से हो सकता है उतने आसान तरीके से इस रेसिपी को समझाने की, बनाने की कोशिश की है।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं फिर से एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ में एक बेल आइकन होगा उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।
सबसे पहले हम गैस पे कोई भी पैन रखेंगे। इसके अंदर मैं डेढ़ से दो गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी चार प्याज जिसे मैंने मोटा मोटा इस तरह से काट लिया है, चार लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। साथ ही दो टेबलस्पून यहाँ पे काजू मैं ऐड कर रही हूँ, दो टेबलस्पून के करीब मगज़, एक टीस्पून यहाँ पे मैं खसखस ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही मैं यहाँ एक टीस्पून काली मिर्च ऐड कर रही हूँ, एक तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और दो लौंग, दो हरी मिर्च ऐड करेंगे इस तरह से तोड़ के। इसे मैं कवर कर देती हूँ और इसे हम उबलने देते हैं। तब तक यहाँ पे हम अपने kofte की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम पनीर लिया है जिसे मैं इस तरह से कद्दूकस कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने पनीर को कद्दूकस कर लिया है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे उबले हुए आलू इसकी बाइंडिंग के लिए। तो ये दो उबले हुए आलू ले लिए हैं मैंने और इसे भी मैं साथ में ही कद्दूकस कर लूँगी। बहुत ज़्यादा आलू का आपको इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो क्या होगा कि आलू का टेस्ट ज़्यादा आएगा और वो kofte में अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए आलू कम रखें, पनीर ज़्यादा। अब इसमें बाइंडिंग के लिए मैं ऐड कर रही हूँ तीन से चार टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, हल्का सा नमक ऐड करेंगे और हल्का सा चाट मसाला, और इसे हम अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। जैसे डो होता है ना, बिल्कुल उस तरह से अच्छे से मिक्स कर ले। अभी ये थोड़ा सा मुझे गीला लग रहा है तो मैं थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर इसमें ऐड करूँगी। तो अगर बहुत ज़्यादा गीला होगा मिक्सचर तो जब हम इसके kofte फ्राई करेंगे तो वो फट जाएंगे, इसलिए थोड़ा सा मीडियम सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत टाइट भी नहीं करना हमें, बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लोर नहीं यूज़ करेंगे, बस मीडियम सॉफ्ट डो इस तरह से तैयार कर लेंगे।
तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ, तब तक ये हम अपना प्याज चेक कर लेते हैं। काफ़ी अच्छे से पक चुका है, सॉफ्ट हो गया है। गैस बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे स्टफिंग के लिए मैंने ली है किशमिश दो टेबलस्पून, जिसे मैंने छोटा छोटा काट लिया है। साथ ही मैंने काजू ऐड किए हैं दो टेबलस्पून, जिसे मैंने छोटा छोटा काट लिया था। तो ये हमारी स्टफिंग तैयार हो गई। अब हम kofte बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हाथों को अच्छे से क्लीन कर लें और उसके बाद हाथ पे तेल लगा लें। अब यहाँ पे जितने बड़े kofte आपको बनाने हैं उस तरह से पेड़ा बना लीजिए। बिल्कुल भी क्रैक्स वगैरह नहीं होने चाहिए। इस तरह से फ्लैट करेंगे और इसके अंदर किशमिश और काजू की स्टफिंग करेंगे और इस तरह से बंद कर देंगे। अब इसे अच्छे से गोल कर लेंगे, कहीं से भी क्रैक्स वगैरह नहीं होने चाहिए। ये देखिए, अच्छे से स्मूथ बॉल बना लेंगे। क्रैक्स वगैरह होंगे तो फ्राई करते टाइम ये फट सकती है बॉल। तो इस तरह से बॉल्स बना लेंगे। इसे मैं साइड में रखती जाती हूँ। एक मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ। इस तरह से स्टफिंग डालेंगे, इस तरह से बंद करेंगे और इसे अच्छे से गोल कर लेंगे। ध्यान रहे स्टफिंग बाहर नहीं निकलनी चाहिए कहीं से भी। तो एकदम चिकनी बॉल्स आपको तैयार करनी है। इस तरह से सारे kofte मैंने यहाँ पे बना के तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें हम डायरेक्ट फ्राई नहीं करेंगे। अगर डायरेक्ट फ्राई करेंगे तो ये फट जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये कॉर्नफ्लोर या अरारोट कुछ भी ले सकते हैं। तो इस तरह से इसमें ये जो बॉल्स हैं ना, इसे रोल कर लेंगे और एक्स्ट्रा जो कॉर्नफ्लोर है वो हम इस तरह से निकाल देंगे। बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लोर इस्तेमाल नहीं करना है, हल्की सी कोटिंग हो जानी चाहिए ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये बॉल्स फटे नहीं। ये देखिए, इस तरह से कोट कर लेंगे और इस तरह से डस्ट कर देंगे। जो भी एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लोर या अरारोट है, दोनों में से जो भी आपको मिले वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी इस तरह से कोफ्ता बॉल्स रेडी हो गई हैं फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने सारी बॉल्स तैयार कर ली हैं। अब चलते इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल को मीडियम हॉट कर लिया है। तेल कम गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत तेज़ गर्म भी नहीं होना चाहिए। इस तरह से एक बॉल डाल के चेक करेंगे कि हमारी बॉल फट तो नहीं रही है। और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तेल को हमेशा पहले एक बॉल को फ्राई करके देख लें कि वो फट तो नहीं रही है, उसके बाद ही बाकी बॉल्स को डालें। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा रुक रुक के बॉल्स को डालूंगी ताकि तेल का टेम्परेचर कम ना हो। लगातार डालने से क्या होता है, तेल का टेम्परेचर कम हो जाता है और बॉल्स फट सकती हैं। तो इसलिए थोड़ा सा रुक रुक के डालें ताकि तेल का टेम्परेचर मेंटेन रहे। अब इसे हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इसे हल्का हल्का सा पलटें। अभी बहुत सॉफ्ट है बॉल्स, इसलिए ज़्यादा ना छेड़ें। जब ये हल्का सा कलर चेंज हो जाए तभी आप इनको अच्छे से फ्राई करें। तो यहाँ पे जो प्याज का मिक्सचर है वो ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लेती हूँ। तो इस तरह से ठंडा होने पे ही इसे पीसें। अगर गर्म में पीसेंगे तो मिक्सी आपकी ख़राब भी हो सकती है, साथ ही आप जल भी सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसे पीस लूँगी और पीसने के बाद हमें इसे छानना है। क्यों?
क्योंकि जो कोफ्ता की ग्रेवी होती है, malai kofta की ग्रेवी होती है, बहुत ही स्मूथ होती है, उसमें कुछ भी नहीं होता है, एकदम स्मूथ ग्रेवी हमें चाहिए होती है। तो अभी ये जो हमने मसाला तैयार किया है इसमें काफ़ी रेशे हैं, तो इस तरह से छानने से क्या होगा कि इसके जो रेशे हैं वो सारे निकल जाएंगे और हमें एकदम स्मूथ पेस्ट मिलेगा। तो इस तरह से छानना ज़रूरी है, अगर नहीं छानेंगे तो वो क्रीमी टेक्सचर नहीं आएगा मलाई कोफ्ते का जो रेस्टोरेंट में आता है। तो ये देखिए इस तरह से रेशे जो निकले ना वो हमें डिस्कार्ड कर देने हैं, निकाल देने हैं। यहाँ पे जो कोफ्ता बॉल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हुई हैं हमारी बॉल्स। तो इस तरह से बहुत ही सॉफ्ट हमारे kofte तैयार होते हैं। अब जो तेल बचा हुआ था ना उसमें से मैंने दो से तीन टेबलस्पून तेल छोड़ा है और बाकी निकाल लिया है। साथ ही मैंने देसी घी इसमें ऐड कर दिया है। अब इसके अंदर मैंने जीरा ऐड किया है एक टीस्पून। जीरे को हल्का सा फ्राई होने देंगे। आप देसी घी की जगह बटर भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जीरा हमारा फ्राई हो गया है। अब ये जो पेस्ट हमने तैयार करके रखा था ये हम इसमें ऐड कर देते हैं। और आप देख सकते हैं कितना स्मूथ और एकदम रिच जिसे कहते हैं ना, एकदम ही क्रीमी टेक्सचर आया है हमारे पेस्ट का। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी आधा कप दही, जिसे मैंने अच्छे से फेंट लिया था। बिना फेंटे आपको दही को नहीं डालना क्योंकि उसके अंदर लम्स होते हैं और वो आपका फट सकता है। नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक ध्यान रहे हमने kofte में भी डाला था, इसलिए नमक बहुत ध्यान से ऐड करिएगा। साथ ही एक टीस्पून मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। चीनी से क्या होता है, हल्की सी मिठास आती है। साथ ही हाफ टी स्पून गरम मसाला। इस ग्रेवी में मसाले ज़्यादा नहीं जाते हैं और धीरे धीरे इसे पकने देंगे। अब लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप फ्रेश क्रीम। आप इसकी जगह मलाई को भी हल्का सा फेंट के डाल सकते हैं। और ये हमारी बहुत ही क्रीमी ग्रेवी तैयार हो गई है। ये देखिए, देख रहे हैं कितना बढ़िया कलर आया है और एकदम क्रीमी टेक्सचर है इसका। तो इसे हम थोड़ा सा पकने देते हैं और ये देखिए काफ़ी अच्छे से पक चुकी है, काफ़ी अच्छा उबाल भी आ गया है। और अब इसमें एक चीज़ मैं और ऐड करने वाली हूँ, ये देखिए काफ़ी क्रीमी है। और लास्ट में इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी हम इस तरह से मसल के डाल देंगे, तो इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये हमारी ग्रेवी रेडी हो गई है। अब आप चाहे तो इसमें डायरेक्ट kofte डाल सकते हैं या फिर जैसे हम रेस्टोरेंट में देखते हैं बिल्कुल उसी स्टाइल में हम इसे सर्व भी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने kofte रख दिए हैं, इसके ऊपर हम इस तरह से ग्रेवी डाल देंगे। पहले kofte डालने से क्या होता है कि kofte टूटने का डर रहता है, क्योंकि kofte बहुत सॉफ्ट हैं और अगर हम पहले से डाल के रखेंगे और सर्व करते टाइम वो टूट सकते हैं। तो इसलिए जब भी आपको सर्व करना हो kofte रखें और उसके ऊपर से गर्मा गर्म ग्रेवी डालें। तो और हल्का सा हरा धनिया डाल देते हैं। और ये देखिए बिल्कुल restaurantstyle हमारा malai kofta रेडी हो गया है। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। मुंह में पानी जिस जिसके आ रहा हो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है एक एक वीडियो शूट करने में। और ये देखिए अंदर से कितना सॉफ्ट कितना बढ़िया लग रहा है एकदम स्टफिंग के साथ। मुंह में पानी आ जाता है देख के, और खाने में तो इतने लाजवाब हैं कि रेस्टोरेंट वाला तो इसके आगे फेल हो जाएगा। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे लिख के बताएं कि आपको ये कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, इसकी फ़ोटो शेयर करना चाहते हैं तो फेसबुक इंस्टाग्राम पे टैग करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।